नमस्कार दोस्तो यूट्यूब की पहली पेमेंट मेरी आ चुकी है जो कि हर एक यूट्यूबर को इंतजार रहता है कि उसकी पहली पेमेंट कब आएगी और पहली पेमेंट उसकी आती है कई सारे प्रोसेस होते हैं चैनल मॉनेटाईज होता है बहुत कुछ होता है अगर एक की यूट्यूबर है तो वो सब कुछ जानता है किस तरह से क्या-क्या प्रोसेस होता है जिसके बाद में उसकी पहली पेमेंट आती है और जो है उसकी income सुरू होती है तो यूट्यूब पे आने का main मकसद यही होता है कि लोग जो है कुछ income generate कर सकें वहां से कुछ कमाई कर सकें तो आज इस वीडियो में आपको हम सब कुछ बताने वाले हैं सब कुछ दिखाने वाले हैं कि क्या-क्या परिसानिया उठानी पड़ती हैं और कितनी मेहनत लगती है वीडियो को बनाने में लोग सोचते होंगे कि वीडियो बहुत ही आसान काम है तो उनको ये पता चल जाएगा इस वीडियो में ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है दोस्तों इस वीडियो से आपको motivation भी मिल सकता है अगर आप एक YouTuber बनना चाहते हैं या फिर कोई दूसरा काम करना चाहते हैं अगर आप YouTuber बनना च चाहिए ये वीडियो अगर आपने देख लिया पूरी तो आपको समझ में आ जाएगा कि YouTuber आपको बनना चाहिए या फिर कोई दूसरा काम करना चाहिए तो सारा कुछ बताने की कोशिस करेंगे दोस्तों आपको कि किस तरह से YouTube पे मैं आया तो दोस्तों YouTube की जरनी मेरी सुरू होती है 7 अगस्त 2016 साथ अगस्त 2016 को मैंने ये चैनल ओपन किया था और जो है सोचा था कि YouTube पे वीडियो बनाऊंगा और जो है वहां से income generate करूंगा ये चीज मुझे पता थी कि YouTube से कमाई होती है उस टाइम पे जब मैंने ये चैनल बनाया था तो काफी पुराना मेरा चैनल है तो चैनल मैंने बनाया और कुछ जो है जानकारी जुटाई तो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा हमको अच्छे से याद नहीं है लेकिन ये याद है कि उस टाइम पे ये रूल था कि आपका चैनल 6 मन्त पुराना होना चाहिए और कुछ कंडिशन थी उसके बाद जो है अगर आप वीडियो बनाते हैं यूट्यूब पे और उस पे डालते हैं तो आपकी इंकम जिनरेट होनी चालू हो जाएगी तो दोस्तों जब हमने देखा कि 6 मन्त चैनल पुराना होना चाहिए तो फिर हमने चैनल बना लिया उपन कर लिया उसके बाद में छोड़ दिया ऐसे कि 6 मन्त पुराना होना चाहिए उसके बाद में जब आप वीडियो बनाएंगे और उसमें इंकम जिनरेट होगी तो हमने चैनल बना के छोड़ दिया कुछ भी नहीं किया और उस टाइम पे मैं रिसर्च वर्क करता था और अपनी जॉब कांटीनियू रखी जॉब करते रहे फिर 2017 में कुछ ऐसी प्राबलम हुई जिसकी वज़े से मुझे अपनी जॉब छोड़नी पड़ी और जॉब छोड़ दी फिर बीच में कुछ पार टाइम अपना काम करते रहे फिर दोस्तो एक यूट्यूबर था उसकी मीडियो हमने देखी और जो है मुझे अपने चैनल की याद आई कि जो है यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिसको हमने बनाया था काफी टाइम हो गया पुराना हो गया और थोड़ रखी है कुछ काम नहीं कर रहे हैं कुछ थोड़ा बहुत पार टाइम काम कर लेते हैं तो उस टाइम पे जब हमने चैनल ओपन किया था उस टाइम पे सोशल मीडिया का इतना ज्यादा चलन नहीं था फिर जब हमने काम स्टार्ट किया है 2020 लास्ट में हमने काम करना start किया तो continue काम हमने किया लेकिन जो है काम जो है gaping करके बहुत ज़्यादा gap करके हमने काम किया क्योंकि इसके बारे में हमको बहुत ज़्यादा knowledge भी नहीं थी और जो है और वीडियो बनाने के लिए जो संसाधन होने चाहिए जैसे कि उस टाइम पे जब हमने काम start किया तो हमारे पास में लेनेवो के 8 प्लस मोबाइल फोन था जिससे हम वीडियो बनाते आए हैं अब ही जो है जल्दी ही हमने अपना मोबाइल चेंज किया है तो इस टाइम पे हम दूसरे मोबाइल फोन से वीडियो बना रहे हैं शुरू किया है हमने लेनेवो के 8 प्लस मोबाइल फोन से जिसका कैमरा बहुत अच्छी क्वाल्टी का नहीं है ठीक था क्वाल्टी का था जिससे हम वीडियो बनाते थे तो दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं वीडियो स्टार्ट होती है और कितनी आती है अभी हम आपको बनाने वाले हैं तो दोस्तों अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हैं उससे पहले मैं कहना चाहूंगा कि मेरा एक वीडियो है जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वो वीडियो आप जरूर देख ले क्या आपको यूट्यूबर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए और आपको हम दिखा दें कि जिस जगे से ये वीडियो आपको मिल रही है उस जगे की लोकेशन क्या है तो आपको हम दिखा रहे हैं देखिए गोस्तों किस जगे से आपको ये वीडियो मिल रही है एक छो मोबाइल फॉन है जिससे हम वीडियो सूट कर रहे हैं और एक स्टेंड है लाइट भी बहुत अच्छी क्वालती की नहीं है तो हमने कुछ जुगाल करके यह लाइट भी सेट कर रखी है एक जो है रिंग लाइट है वह भी बहुत अच्छी क्वालती की नहीं है हलकी लाइट उसमें आती है तो हमें डबल लाइट लगानी पड़ती है तो दोस्तों आपको हम बता अगर यूटूबर बनना चाहते हैं तो बन सकते हैं लेकिन आपको जो हमने बताया कि हमारा एक वीडियो जो हमने बनाया था लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वो वीडियो आप जरूर देखें उससे आपको पता चल सकता है कि आपको यूट्यूबर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए यूट्यूबर की जिन्द सवाल करते थे कि बहुत सारी चीजों का सामना आपको करना पड़ सकता है घर में आपके बिरोध हो सकता है घर वाले मना कर सकते हैं कि यह क्या काम कर रहे हैं इसमें क्या फायदा है कहीं जाके कुछ काम करो तो लोग मुझसे भी इस तरह के सवाल किये कि आपको कुछ काम करना चाहिए कुछ जॉब करनी चाहिए और आपको बताएं दोस्तों कि मेरे आइडिया बहुत जवरदस्त होते हैं कई सारे दोस्त मेरे मुझसे सला लेते थे कि क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए कोई प्रॉबलम हो जाती थी उनके साथ में तो मुझ से सला लेते थे और हमने यह अनभो किया है देखा है की जो हमने उनको सलाह दी है जो उनको बताया है उनकी problem को solve करने की कोशिस की है और उनकी problem solve हुई है और मेरे वज़े से कई लोग ऐसे हैं जो आज successful हो चुके हैं तो जैसा कि दोस्तों हमने बताये कि कई सारे लोगों की हमने problem solve की, उनकी problem solve हो गई, मेरे idea बहुत जबरदस्त होते हैं, तो YouTube पे आने का main मकसद ये है कि हमारी वज़े से, मेरे वीडियो की वज़े से, अगर एक भी बंदे की problem solve हो जाती है, तो मेरा YouTuber बनने का सपना साकार हो ज $100 आपकी complete हो जाते हैं, तो आपको bank detail वगेरा submit करनी होती है, और उसके बाद में आपकी payment आती है, $100 से ज़्यादा होगी तो भी आ जाएगी, और $100 से कम होगी तो payment आपका नहीं आएगा, जब तक आपका $100 complete नहीं हो जाएगा, तो मेरा $130, $130 हो गया था, और मैंने bank detail submit नह payment नहीं आई, मुझे दूसरे bank में account खुलवाना था, और वो account हमें link करवाना था YouTube की income से, लेकिन जो account हमें खुलवाना था, वो account मैं नहीं खुलवा पाया, कुछ समस्याएं हो गई, तो हमारा जो पुराना account था, Indian bank का मेरा account है, तो उसको हमने link किया, और जो है link करने के दूस दिन ही मेरे पास में email आ गया कि आपकी payment जो है भेज दी गई है, 14 तारीक को मेरी payment भेजी गई वहां से, और 14 तारीक को मेरे पास में email आया कि आपकी payment भेज दी गई है, और उसके बाद में 17 तारीक को bank का मेरे पास में email आया कि आपका payment आया है, तो उसमें दिया गया था कि आप 5 दिन तक इंतजार कर लीजिए 5 दिन के अंदर आपका payment आपके account में नहीं आता है तो आप अपने branch में जाके संपर्क कर सकते हैं और पांचवे दिन जो है मेरे पास message आया कि आपका payment आ चुका है मेरे account में आ चुका है तो दोस्तो 130 dollar हो गया था मेरा लेकिन जो है 113 dollar का payment मुझे भेजा गया है तो दोस्तो 14 तारिख को मुझे payment भेजा गया था 14 अपरेल को तो 14 अपरेल को जो rate था 81.85 पैसे rate था उस rate के हिसाब से मेरा payment बन रहा था 9,258 रुपे और जो है हमारे पास मैसेज आया कि आपका पेमेंट आ चुका है तो उसमें हमें जो है 9,169 रुपे का पेमेंट सो हुआ तो उसमें लगबग 89 रुपीज के आसपास कुछ कट हुआ है तो हो सकता है ये बैंक का कुछ चार्ज हो तो दोस्तो 2020 लास्ट में हमने वीडियो डालना सुरू किया था और 2020 लास्ट से आज की डेट में लगबग 30 साल का टाइम हो गया है तो 30 साल बाद हमें 9,000 रुपे की पेमेंट मिली है और दोस्तो आप देख सकते हैं कि मैं किस जगे बैटके ये वीडियो सूट कर रहा हूँ बैठने के लिए कोई चेर भी नहीं है एक जंगाल है उसके ओपर बैटके जो है वीडियो सूट कर रहा हूँ प्लास्टिक वाली कुरुसी पे अगर बैठते हैं तो उसके साइड का हैंडेल या पीछे का हैंडेल वो भी आ सकता है तो हमें जो है इस तरह का डिबा सूटिबल लगा कि इस पर बैटके वीडियो को बनाया जा सकता है तो आपको बता दें कि 9000 रुपे पेमेंट आई है और मुझे संतुष्टी है कोई सिकायत नहीं है क्योंकि हमने बहुत मैं संतुष्ट हूं इससे लेकिन आपको बता दें कि 9000 रुपे पेमेंट आया है तो अगर हम चाहें कि एक ओफिसियल चेयर हो एक ओफिसियल टेबल हो तो 9000 रुपे में नहीं आ सकती आगे देखा जाएगा आगली पेमेंट आती है तो कोशिस करेंगे कि पूरा सेट अप कर लें कि हमारा जो वीडियो का है उसमें समस्याइन आए एक टेबल भी होनी चाहिए क्योंकि आप देखते होंगे कि अन्बॉक्सिंग वाले वीडियो भी हम बनाते हैं तो अन्बॉक्सिंग करने के लिए एक टेबल होना भी जरूरी है तो दोस्तों यूट्यूबर की जर परचेस करना पड़ेगा इमेज आपको एडिट करनी है तो उसके लिए भी आपको आप परचेस करना पड़ेगा और साथी आपके पास में सेटप होना चाहिए लाइट होनी चाहिए ट्राइपोड होना चाहिए अच्छा फोन होना चाहिए अगर आप मोबाइल फोन से बन पे आने के बाद में आपका चैनल मॉनिटाइज हो जाए आप इंकम चालू कर लें उसके बावजूद जो है कोई गारंटी नहीं है कि आपका चैनल लाइफ टाइम चलता रहेगा आप लाइफ टाइम इंकम करते रहेंगे और दोस्तों बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जिनके मिलि लेंगे तो आपका चैनल यूट्यूब डिलीट भी कर सकता है तो यह आप जान लीजिए कि यूट्यूबर बंद जाएंगे आप इंकम चालू कर लेंगे उसके बावजूद जो है आपकी कोई लाइफ की गारंटी नहीं है कि आपका लाइफ टाइम आपका चैनल चलता रह लेगा तो इतनी सारी बाते आपको बताने के बाद अगर आप समझ पाएं हो कुछ जान पाएं हो कि क्या आपको यूट्यूबर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए दो तीन वीडियो हैं जिनके लिंक हमने डिस्किप्शन में दे दिये हैं वो वीडियो आप जरूर से जरूर देख लेना कुछ न कुछ आपको सीखने को मिलेगा तो दोस्तों उम्मेद करते हैं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ सीख जरूर मिली होगी अगर आप कुछ इस वीडियो से सीख पाएं हैं समझ पाएं हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजी औ और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में नेस्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जैहिन जैभारत